नमस्ते दोस्तों, Chhaya ka Kitchen में आप लोग का स्वागत है। तो आज मैं बनाऊंगी ब्रेड का gulab jamun, वो भी बहुत सॉफ्ट-सॉफ्ट और बहुत ही झटपट बन जाता है। तो मैं किस तरह करके बनाती हूँ पूरे वीडियो में बने रहिए। तो चलिए बनाना शुरू करती हूँ। Gulab jamun बनाने के लिए मैं 7 ब्रेड ली हूँ। देखिए अब मैं एक एक करके ब्रेड को लेके इसका किनारा को काट के हटा देती हूँ। इसे आप छान कर चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो देखिए मैं काट ली हूँ। इसी तरह करके सारे ब्रेड को काट के ले लेती हूँ। तो देखिए सारे ब्रेड का किनारों को मैं काट के ले ली हूँ। तो अब मैं एक मिक्सर जार ली हूँ, इसी में तोड़ तोड़ के दे देती हूँ। तो देखिए सारे ब्रेड को ले ली हूँ। तो अब मैं पीस लेती हूँ। तो देखिए मैं पीस ली हूँ। तो अब मैं एक बर्तन में ले लेती हूँ। देखिए इस तरह करके पीसना है। तो देखिए ब्रेड को मैं एक बर्तन में ले ली हूँ। तो अब मैं दे देती हूँ 2 चम्मच मिल्क पाउडर, इसमें टेस्ट अच्छा आता है। ये दूध ली हूँ। अब मैं थोड़ा थोड़ा दूध को देकर डो तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए मैं डो को तैयार कर ली हूँ। इस तरह का करना है। देखिए थोड़ा सा दूध भी बच गया, पूरा नहीं लगा। तो अब मैं दे देती हूँ थोड़ा सा घी। अब मैं घी को देकर अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। डो तैयार हो गया है। तो अब मैं चाशनी बना लेती हूँ। तो चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन ली हूँ। तो दे देती हूँ 1 कटोरी शक्कर, ये 150 ग्राम शक्कर है। अब दे देती हूँ 1.5 कटोरी पानी। देखिए 1.5 कटोरी। तो एक इलायची को फोड़ ली हूँ, तो दे देती हूँ। तो अब मैं चाशनी को चूल्हे पे चढ़ा देती हूँ। जब तक चाशनी उबल रहा है तब तक मैं जो डो तैयार करके रखी थी इसके बॉल्स बना लेती हूँ। अच्छे से मिला लेती हूँ। देखिए इस तरह करके अच्छे से मिलाना है। अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। तो अब मैं छोटा छोटा लोई काट लेती हूँ।
तो देखिए इस तरह का लोई बनाना है। ये बहुत ही झटपट बन जाता है दोस्तों। इस तरह करके बनाइएगा ब्रेड का gulab jamun, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए इसी तरह करके सारे लोई को काट लेती हूँ। तो देखिए सारे लोई को काट ली हूँ। तो अब मैं एक लेकर इस तरह करके हल्के हाथों से गोल कर लेती हूँ। तो देखिए मैं गोल कर ली हूँ। तो ये देखिए मैं नकुलदाना ली हूँ, इसे मैं थोड़ा सा होल्ड करके एक नकुलदाना दे देती हूँ। ये देने से gulab jamun रस भरा होता है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। अब मैं धीरे धीरे गोल कर लेती हूँ। तो देखिए गोल कर ली हूँ। इसी तरह करके बाकी को भी बना लेती हूँ। तो देखिए मैं सारे बॉल्स को बना ली हूँ। तो देखिए हमारा चाशनी भी बन के रेडी हो गया। मैं 3 से 4 मिनट तक उबाली हूँ। इसे तार नहीं लाने का ज़रूरत, सिर्फ चिपचिपा होने से ही चलेगा। तो देखिए चिपचिपा हो गया। तो अब मैं नीचे उतार लेती हूँ। अब मैं gulab jamun के बॉल्स को छान लेती हूँ। तो तेल हल्का गर्म हो गया है। तो अब मैं एक एक करके दे देती हूँ। तो मैं सारे बॉल्स को दे दी हूँ एक ही बार में। तो अब मैं थोड़ा सा होने देती हूँ। तो देखिए थोड़ा सा हो गया है। तो अब मैं धीरे धीरे पलट देती हूँ। इस तरह करके धीरे धीरे पलटना है और इसी तरह करके उलट पुलट कर gulab jamun का कलर का कर लेती हूँ। तो देखिए उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। तो देखिए कितना सुंदर कलर हो गया है। इसी तरह करना है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो देखिए एक थाली में निकाल ली हूँ। तो चलिए अब चाशनी में दे देती हूँ। तो देखिए चाशनी हल्का गर्म है, तो सारे मैं बॉल्स को दे देती हूँ। अब मैं 15 से 20 मिनट तक चाशनी के अंदर रखूँगी ढक के। तो देखिए 20 मिनट तक मैं रखी थी ढक के। तो देखिए कितना बड़ा बड़ा हो गया है फूल कर और कितना सुंदर लग रहा है देखने में। तो देखिए कितना स्पॉन्जी बना है, कितना सॉफ्ट। तो अब मैं एक प्लेट में सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए दोस्तों एक प्लेट में सर्व कर दी हूँ और सुंदर देखने के लिए चांदी का वर्क से सजा दी हूँ। तो देखिए कितना स्पॉन्जी बना है, खाने में भी उतना ही टेस्टी लगेगा। तो मेरा ब्रेड का gulab jamun बन के रेडी है। तो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।